सो, आज के वीडियो में हम बात करेंगे railway post के बारे में और उन पोस्ट के बारे में जो कि girls के लिए बेस्ट रहेंगी। मींस girls के लिए railway में कौन कौन सी job हैं, पोस्ट हैं जो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगी। और आप जानते हैं railway में वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है और अभी नाइन ट्वेंटी नाइन्थ को ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को भी लोकसभा में रिप्लाई दिया गया है मंत्री के द्वारा, जिन्होंने बताया है कि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज आने वाली हैं वो railway में ही आने वाली हैं। अब ऐसे में वैसे तो सभी पोस्ट के लिए मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट एलिजिबिलिटी रखते हैं, कोई भी डिपार्टमेंट हो, railway हो या डिफेंस सेक्टर हो। हाँ, कुछ पोस्ट डिफेंस सेक्टर में रहती हैं जहाँ पर फीमेल एलिजिबल नहीं होती हैं, लेकिन लगभग सभी पोस्ट के लिए मेल फीमेल दोनों ही एलिजिबिलिटी रखते हैं। तो हम एलिजिबिलिटी की बात नहीं करेंगे। Railway में आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकती हैं, जो फीमेल कैंडिडेट है किसी के लिए भी कर सकती हैं। हम बात करेंगे कौन सी पोस्ट आपके लिए बेस्ट रहेगी, कौन सी पोस्ट आपको अच्छी रहेगी, इस Topic पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं या फिर आपके फैमिली में कोई गर्ल है, फीमेल हैं जो कि railway में job चाहती हैं, कौन सी पोस्ट उनके लिए बेस्ट रहेगी अगर वो चाहती हैं, और इस साल ये मौका हाथ से नहीं जाने देना है। Railway का notification जैसे ही रिलीज़ हो, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हो सभी अप्लाई कीजिएगा। इस साल जो वैकेंसीज आ रही हैं सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हैं और हो सकता है कि आगे जब कभी notification आए तो इतनी वैकेंसी ना रिलीज़ हो, इसलिए इस बार जो भी railway की notification रिलीज़ होगा कोई भी कैंडिडेट, क्योंकि इसमें railway में group A B C D, D के लिए टेंथ पास से लेकर के स्टार्टिंग हो जाती है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज आने वाली हैं। तो जो भी एलिजिबल हो मिस मत करना, ये मौका आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। ओके, सो वीडियो को हम आगे जानेंगे, वीडियो में जानने वाले हैं कि कौन सी job आपके लिए बेस्ट रहेगी यानी फीमेल कैंडिडेट के लिए। ओके, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। सो Friends, मैं हूं आस्था एंड वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. देखिए, अब railway में फीमेल के लिए कौन सी पोस्ट अच्छी रहेगी। Railway में vacancies group D, group C, group A, ये तीन ग्रुप के लिए वैकेंसीज notification रिलीज होता है। ग्रुप बी की जो पोस्ट रहती है इसके लिए notification रिलीज नहीं होता है। इस पर ग्रुप सी के ही जो एम्प्लॉयज़ हैं वो प्रमोट होकर के ग्रुप बी की पोस्ट पर पहुंचते हैं। ठीक है, अब ग्रुप डी की जो पोस्ट है इसको भी मैं यहाँ पर एक बार क्लियर कर दूं, ग्रुप डी को भी अब ग्रुप सी के साथ notification रिलीज होगा, ग्रुप डी का अलग से notification रिलीज नहीं होगा। ठीक है, चलिए अब अगर हम बात करें कि कौन सी पोस्ट आपके लिए बेस्ट रहेगी, कौन कौन सी पोस्ट railway में होती है ये हम अभी नहीं जानेंगे, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया है।
फीमेल कैंडिडेट के लिए कौन सी पोस्ट बेस्ट रहेगी। सबसे पहले नंबर पर आती है railway protection force rpf। rpf की वैकेंसी इस साल रिलीज़ होगी, अप्रैल मंथ लग गया है, एक कल परसों से आपका अप्रैल मंथ स्टार्ट हो रहा है, मार्च ख़त्म हो रहा है और अप्रैल के बाद notification रिलीज़ हो सकते हैं कभी भी। rpf का भी notification रिलीज़ होगा। rpf के लिए अगर आप एलिजिबिलिटी हो कि रखती हो, क्योंकि rpf में आपको फिजिकल रिक्वायरमेंट रहती है, तो अगर फीमेल कैंडिडेट हैं आप और फिजिकली फिट हैं आप, जो भी फिजिकल रिक्वायरमेंट रहती है, इस पर मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, हाइट जो भी रनिंग वगैरह जो भी रहेगा, अगर आप उसके लिए एलिजिबल हैं, आप एक बार वीडियो देख लीजिएगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो rpf के लिए आप काफ़ी अच्छा ऑप्शन है rpf। rpf आपके लिए अच्छी जॉब रहेगी railway में। rpf कांस्टेबल एंड एसआई दो अलग अलग पोस्ट वैकेंसीज होती हैं जिनके लिए रिक्वायरमेंट भी अलग अलग रहती है, दोनों पर वीडियो अपलोड है, विजिट कर लीजिएगा। ठीक है, railway job profile playlist मैंने क्रिएट की हुई है, उसमें railway job से रिलेटेड सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो फर्स्ट नंबर पर मैं आपको rpf के बारे में बोलूँगी, अगर आप चाहें तो rpf के लिए अप्लाई कर दीजिएगा अगर आप फिजिकली फिट हो एंड जो भी पीईटी पीएसटी होता है उसके लिए अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हो। इसके बाद हम बात करेंगे assistant loco pilot. Assistant loco pilot के लिए भी फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं और ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छी जॉब है railway में। Railway में असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसीज निकलती हैं और इसके लिए आप ग्रुप सी की ये पोस्ट रहती है असिस्टेंट लोको पायलट की। ठीक है, तो आप इसके लिए भी एलिजिबिलिटी अगर रखते हो तो ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। इसमें आप ट्वेल्थ के बाद से अप्लाई आप कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें अगर तो ग्रुप सी में बहुत सी पोस्ट रहेंगी आपके लिए। ग्रुप सी में आपकी एक स्टेशन मास्टर की पोस्ट रहेगी। स्टेशन मास्टर की पोस्ट भी girls के लिए बहुत ही अच्छी जॉब है, बहुत ही अच्छी पोस्ट है स्टेशन मास्टर। अब स्टेशन मास्टर कैसे बनते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी, सिलेक्शन प्रोसीजर सब कुछ डिटेल के साथ मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप देख लीजिएगा। ये तीनों यानी rpf, इसके बाद आपका assistant loco pilot, station master. आप चाहें तो टीसी के लिए भी एलिजिबिलिटी देखिए सभी पोस्ट के लिए आप रखती हैं जो फीमेल कैंडिडेट हैं, लेकिन जो बेस्ट आपके लिए रहेगी उसमें स्टेशन मास्टर, rpf की वैकेंसीज आए तो, एंड असिस्टेंट लोको पायलट। इसके बाद अगर टीसी के लिए भी आप चाहें तो कर सकती हैं। एनटीपीसी की जो पोस्ट रहती है ग्रुप सी की, उनके लिए ये ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल पर रहती हैं। ग्रुप सी की जो पोस्ट है वो ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट रहती है। अब इसमें जो एनटीपीसी पोस्ट रहेंगी, आरआरबी एनटीपीसी पोस्ट, इसमें junior clerk cum typist, accounts clerk cum typist, junior time keeper, train clerk, commercial cum ticket clerk, traffic assistant, goods guard, senior commercial cum ticket clerk, senior clerk cum typist, junior account assistant cum typist, senior time keeper and commercial apprentice and station master. आप इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए, लेकिन बेस्ट मैंने आपको, मैं अपने नज़रिए से आपको बता रही हूँ कि ये जॉब आपके लिए बेस्ट रहेगी। फिर आपका जिसमें भी इंटरेस्ट हो आप उसके लिए अप्लाई कर सकती हैं। लेकिन rpf, assistant loco pilot, station master. इसके अलावा अगर आप क्लरिकल पोस्ट के लिए भी इंटरेस्टेड हैं तो क्लरिकल पोस्ट काफ़ी हैं इसमें, आप उसके लिए भी अप्लाई कर सकती हैं। सो, मेरी तरफ से मैं आपको ये तीन पोस्ट के लिए सलाह दूंगी, एडवाइस दूंगी कि आप एलिजिबल हों, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन आपने किया हुआ है तो इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कीजिएगा। फ्यूचर में यानी अप्रैल मंथ के बाद आपके लिए railway vacancies notification देखने को मिलेगा। अप्रैल के बाद अब किस मंथ आता है ये अभी डिसाइड नहीं है, लेकिन आप तैयार रहिए बहुत। हाँ, ये अभी कल के ही जो लोकसभा है इसमें आप रिप्लाई किया गया है क्वेश्चन का, उसमें ये भी क्लियर किया गया है कि रेलवे में ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है। ये मौका हाथ से नहीं जाने देना है। एलिजिबिलिटी रखते हो, कोई भी कैंडिडेट हो, मेल फीमेल टेंथ से लेकर के ग्रेजुएशन लेवल तक के सभी कैंडिडेट अगर एलिजिबल हो तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.